हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जरूर कहना चाहूँगा, अगर किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को हिट कर लेना। अगर आप चाहो तो FREE STOCK MARKET CLASSES इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो, लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड यहाँ पे बात होने वाली है आज के दिन का जो रिकॉर्ड हम लोगों को देखने को मिला है। यस, 16,000 का लेवल सिर्फ यहाँ पे टच नहीं किया, उसको ब्रेक भी किया जा चुका है। एंड क्लोजिंग अगर आप देखोगे 16,000 के ऊपर नहीं, 16,100 के ऊपर क्लोजिंग देखने को यहाँ पे मिल रही है। इसमें कोई नई बात नहीं है, हर वक्त हम लोग को कोई ना कोई नए रिकॉर्ड्स यहाँ पे बनते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। बट मुद्दे की बात यह है दोस्तों कि आप देख सकते हो जब बाजार में तेज़ी आती है सो वो रेसिस्टेंस या फिर कोई नेगेटिव खबर आती है तो वो सपोर्ट, इन चीज़ों को बिल्कुल इसकी परवाह नहीं करता, आराम से इन चीज़ों को यहाँ पे ब्रेक करते हुए हम लोग को ये चीज़ें देखने को यहाँ पे मिल जाती है। हालांकि ये सपोर्ट रेसिस्टेंस ये ज़्यादा ट्रेडर लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। अगर हम एक इन्वेस्टर है तो हम लोगों के लिए इत-, इतना ज़्यादा ये रिलेवेंस यहाँ पे नहीं है। सो अगर आप लोग कहोगे तो आज के दिन आप देख सकते हो लगभग 250 पॉइंट्स की तेज़ी या फिर 1.5% से ज़्यादा की तेज़ी NIFTY में देखने को मिला। एंड सबसे खास बात, जैसे 16,000 का लेवल टूटा, फटाफट यहाँ पे बाइंग होते हुए हम लोग को देखने को यहाँ पे मिली है। एंड चार्ट पैटर्न भी आप देख सकते हो, NIFTY जिस तरीके से भागा है, बीच में थोड़ी भी देर तक हम लोग को नुकते, रुकते हुए यहाँ पे देखने को नहीं मिला है। ओपनिंग की अगर हम लोग देखेंगे तो प्रीवियस जो क्लोज था उसके ऊपर ही ओपन होते हुए देखने को हम लोग को यहाँ पे मिली थी। सो बहुत ही कमाल की तेज़ी हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रही है, चाहे हम लोग नि-, NIFTY की बात करें या फिर SENSEX की बात करें। आप देख सकते हैं SENSEX भी कितना चल रहा है, लगभग 54 आप चाहो तो यहाँ पे ऐसा कह सकते हो। सो बहुत ही ज़बरदस्त तेज़ी हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल चुकी है। अभी तेज़ी के पीछे के कारण तो ऑलरेडी मैं बहुत बार आप लोगों को यहाँ पे बता चुका हूँ, बट कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है एंड कुछ ऐसी चीज़ें भी है जो यहाँ पे मैंने आर्टिकल में, रिपोर्ट्स में यहाँ पे पढ़ी थी, वो भी मैं आपके सामने ज़रूर यहाँ पे शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहले अगर हम लोग यहाँ पे एक फोकस रखें कि यहाँ पे जो सेक्टर वाइज परफॉर्मेंस की, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों कि आज के दिन भी लगभग सारे सेक्टर ने अच्छा पार्टिसिपेशन यहाँ पे किया है। NIFTY मीडिया ने थोड़ा सा प्रेशर डाला है, NIFTY मेटल ने भी इतना कुछ नहीं प्रेशर डाला है, 0.05 ठीक है यहाँ पे चल जाएगा। बाकी सारे सेक्टर आप देख सकते हो कमाल का यहाँ पे कंट्रीब्यूशन देते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। खास करके बैंक NIFTY के ओर से आने वाला कंट्रीब्यूशन बहुत ही ज़्यादा मायने रखता है, क्योंकि वही 37% तक यहाँ पे index में कंट्रीब्यूशन, फाइनेंस सेक्टर की अगर हम लोग बात करें, सिर्फ बैंक NIFTY नहीं बोलना चाहिए, बट इतना ज़बरदस्त कंट्रीब्यूशन वो यहाँ पे वेटेज यहाँ पे index में यहाँ पे देते हैं। बाकी अगर हम लोग बात करें तो जैसे मैंने आप लोगों को कहा है कि अगर आप लोग आराम से पेन पेपर लेकर थिंकिंग मतलब सोचोगे यहाँ पे प्रॉपरली कि चल क्या रहा है, तो ऑब्वियसली हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि कोविड के चलते बहुत सारी चीज़ें बिजनेसेस हम लोगों को वही ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के ऊपर जाते हुए देखने को मिल रही है। एंड इसी का नतीजा अगर मैं आईटी सेक्टर के ऊपर भी क्लिक कर लेता हूँ तो आप लोग देख सकते हो मैन ऑफ द मैच अगर किसी को देना ही है तो उसमें आईटी सेक्टर का नाम तो ज़रूर आएगा। जितने भी स्टॉक्स है नाम का तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता है, सारे के सारे ऑल टाइम हाई पे यहाँ पे है। एंड ये कोई रॉकेट साइंस वाली बात नहीं है, जैसे मैंने ऑलरेडी आप लोगों को यहाँ पे बताया है कि इतना ज़्यादा इनके पास ऑर्डर बुक इतनी ज़बरदस्त भर चुके हैं, इनके नंबर्स भी हम लोगों ने देख चुके हैं, क्वार्टरली ईयरली ज़बरदस्त नंबर्स ही देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सो इसका कारण भी है, हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि आईटी सेक्टर ने ज़बरदस्त कॉन्ट्रीब्यूशन यहाँ पे किया है, यहाँ पे खास करके अगर हम लोग बात करें तो। उसी के साथ साथ आप सभी लोगों को पता है केमिकल सेक्टर भी बहुत ही कमाल का परफॉर्मेंस यहाँ पे दे रहा है। IT sector, chemical sector, pharma sector की अगर हम लोग बात करें, इनके बदौलत हम कह सकते हैं बहुत ही ज़बरदस्त परफॉर्मेंस हम लोग को यहाँ पे देखने को यहाँ पे मिला है। देन बहुत ही एक इंपॉर्टेंट चीज़, जैसे मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताया कि एक ज़बरदस्त न्यूज़, जैसे मैं ऑब्वियसली ये कहना चाहूँगा रिपोर्ट्स के जरिए सारी चीज़ें पढ़ने को यहाँ पे मिल रही है कि आप सभी लोगों को पता है कि foreign investor, yes foreign investor ये पहले रिस्पॉन्सिबल थे किसके लिए, जो हम लोगों को ज़बरदस्त रैली देखने को मिली थी, आप लोग देख सकते हो। इसके पहले जो अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जैन, फेब की अगर हम लोग बात करें, आप देख सकते हैं फॉरेन इन्वेस्टर ने क्या जंप कर यहाँ पे बाइंग की है, ज़बरदस्त बाइंग उन्होंने यहाँ पे की थी। एंड उसके बाद आप सभी लोगों को पता है उन्होंने यहाँ पे थोड़ा बहुत सेलिंग करना शुरू किया था, जैसे कि अप्रैल ऑनवर्ड्स की बात करें, मई की बात करें, जून में ना के बराबर, एंड जुलाई अच्छा खासा उन्होंने यहाँ पे सेलिंग यहाँ पे किया था। बट साइमल्टेनियसली जैसे ही यहाँ पे फॉरेन इन्वेस्टर ने बेचना शुरू किया, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो जो हम कह सकते हैं डीआईएस, डीआईएस मतलब इंस्टीट्यूशन जिसमें म्यूचुअल फंड भी आते हैं और भी बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस आते हैं, उन्होंने जंप कर यहाँ पे बाइंग करना यहाँ पे स्टार्ट कर दिया है। सो इस वक्त की जो 16,000 को जो क्रॉस करने वाला जो ये हम लोगों को ये जो चीज़ यहाँ पे देखने को जो मिल रही है, वहाँ पे अगर सबसे ज़्यादा अगर किसी ने यहाँ पे पार्टिसिपेट किया है तो ऑब्वियसली हम लोग कह सकते हैं डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर, मतलब हम कह सकते हैं ये जो रैली है वो इंडिया के ही अंदर जो लोग यहाँ पे काम करते हैं उनके वजह से ही ये रैली हम लोग को फिलहाल देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं, जिसमें रिटेल इन्वेस्टर भी यहाँ पे आ जाते हैं। सो इसी के चलते दोस्तों, जैसे मैंने कहा कि रिपोर्ट्स के जरिए एक चीज़ें यहाँ पे सामने आ रही है कि कुछ फॉरेन इन्वेस्टर्स में थोड़ी सी हम लोग को अनबन होती हुई देखने को मिल रही है। अनबन in the sense of what, यहाँ पे कि सिर्फ वो कुछ फॉरेन इन्वेस्टर अभी यहाँ पे चाहते हैं कि वो इंडिया में ही इन्वेस्ट करें एंड वो इन्वेस्टमेंट वो कंटिन्यू करे, they want to remain invested in India. But यहाँ पे आप देख सकते हो जो प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पे हो चुकी है उसके चलते यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा कब से यहाँ पे लगभग अप्रैल से अगर हम लोग बात करें, मई से बात करें, जुलाई से इतना पैसा उन्होंने जो निकाला है, ऑब्वियसली अभी से लेके अभी तक जो अगर हम लोग कैलकुलेशन करेंगे सो फॉरेन इन्वेस्टर ने भी एक नोशनल लॉस यहाँ पे दर्ज किया। नोशनल मतलब कि अगर वो यहाँ पे और होल्ड करते, इन अपने होल्डिंग्स को कंटिन्यू रखते तो डेफिनेटली उनको यहाँ इंडियन मार्केट से अच्छे रिटर्न्स तो यहाँ पे ज़रूर मिलते हैं। ऐसी बात नहीं, उन्होंने डेफिनेटली किधर और जगह पे भी इसका पैसा लगाया होगा, वहाँ से भी उन्होंने अर्निंग की होगी, बट एक मार्केट की ही अगर हम लोग बात करें तो सो ये भी रिपोर्ट सामने आ रही है कि कुछ फॉरेन इन्वेस्टर अभी इंडिया में ही कंटिन्यू यहाँ पे करना चाहते हैं। सो ये भी एक ज़बरदस्त चीज़ हम लोग को फिलहाल यहाँ पे देखने को मिल रही है कि इंडियन मार्केट, डोमेस्टिक मार्केट एक ज़बरदस्त यहाँ पे हम लोग को यहाँ पे फॉरेन इन्वेस्टर को भी अभी थोड़ी देर के लिए हम कह सकते हैं कि डोमिनेट करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। देन उसी के साथ साथ अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो कुछ पॉपुलर कमेंट्स भी यहाँ पे आ चुके हैं, सर ये जो तेज़ी देखने को मिल रही है वो कहाँ तक जा सकती है? मैं टू बी ऑनेस्टली कहना चाहूँगा मुझे इसका आंसर नहीं पता, मैं इससे पहले भी बोल चुका हूँ मार्केट कल कितना भागेगा कितना नीचे जाएगा ये मुझे नहीं पता, बट मैं एक सवाल का जवाब दे सकता हूँ कि लॉन्ग टर्म में बाजार ऊपर ही जाएगा। लॉन्ग टर्म में ये अप्स एंड डाउन्स का खेल है ना, ये देखिए ये ऐसा चलता ही रहेगा, ये डाउन्स डाउन्स होते रहेंगे बट जाएगा ऊपर। अब एक बार चार्ट पैटर्न भी यहाँ पे देख लेना, मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ये देखिए NIFTY का ओपन कर लेते, चलो पाँच साल का ओपन कर लेते चार्ट पैटर्न। ये देखिए थोड़ी ना ऐसा प्लेन ऊपर गया है, कितने सारे अप्स एंड डाउन्स है, बीच में कोविड होता है, कितने सारी चीज़ें होती है, राइट, सरकारें बदल जाती है, पॉलिटिकली कितने इवेंट्स हो जाते हैं, कि बहुत सारे एक्टिविटीज़ चलते रहते हैं, बट अल्टीमेटली ऊपर ही यहाँ पे जा रहे हैं। मैं ऑलरेडी आप लोगों को बता चुका हूँ ये हमारा कोई जापान का मार्केट नहीं है। इंडिया की अगर हम लोग बात करें इमर्जिंग मार्केट है, just like mid cap and small cap में हम लोग कैसे निवेश करते हैं, जहाँ पे ज़्यादा ग्रोथ नजर आती है, रिटर्न्स मिलते हैं, वैसे ही इंडिया का मार्केट भी उसी वे से यहाँ पे देखा जा रहा है। एंड इसीलिए अगर आप लोग देखोगे, ये मेरा कहना नहीं, इसके पहले मैंने खुद आप लोगों को ये चीज़ें यहाँ पे बताई है कि मॉर्गन स्टैनली ने भी इससे रिलेटेड थोड़ा सा अपना एनालिसिस यहाँ पे बताया था एटीन्थ मई 2021। इससे रिलेटेड डिटेल वीडियो भी आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएगा कि मॉर्गन स्टैनली ने कहा था कि बुल के सिनेरियो अगर कंटिन्यू ही रहा, जो कि अभी भी हम लोगों को देखने को मिल रहा है, so by the end of this year, मतलब thirty first twelfth two thousand and twenty one के अंत तक अगर हम लोग बात करें तो SENSEX यहाँ पे लगभग 61,000 तक जा सकता है। ये मैंने कह रहा हूँ, मॉर्गन स्टैनली का यहाँ पे स्टडी यहाँ पे बता रहा है। और अगर हम लोग इसी चीज़ को मतलब करंटली अगर यहाँ पे चेक करें कि SENSEX कितने पे चल रहा है तो 53, चलो 54 पकड़ लेते हैं। सो 61 मतलब आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि और भी कितनी बड़ी तेज़ी का एक्सपेक्टेशन मॉर्गन स्टैनली रख रहा है, ये भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। ये होगा नहीं होगा मैं इसके बिल्कुल भी पक्ष में नहीं रहता हूँ, क्योंकि मुझे इतना तो पता है कि 61 तो कभी ना कभी वो अचीव कर ही लेंगे। अब ये थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक ही होगा या फिर नेक्स्ट साल तक होगा ये मुझे नहीं पता। जैसे मैं ऑलरेडी आप लोगों को बता चुका हूँ, उसमें जाने का ही नहीं है। हम लोगों ने हमारे पोर्टफोलियो से स्टडी करनी है, अच्छे स्टॉक को पिक करना है, दैट्स इट, काम खत्म। उसी के साथ साथ आरजे ने भी ये बात यहाँ पे कही थी कि NIFTY की बात करें so by the end of 2030, मतलब लगभग वो 9 से 10 साल की बात कर रहे हैं, NIFTY तो एक लाख तक, एक लाख तक जाएगा। ये भी उन्होंने यहाँ पे कहा था कि ये जो अभी की जो रैली रहेगी, जो ये आने वाली, ये जो रैली ये जो चल रही है वो बहुत ही लंबी अवधि तक यहाँ पे चलने वाली है। मदर ऑफ ऑल रैली ऐसा भी यहाँ पे बोला जा चुका था। सो ये होगा नहीं होगा ये तो फ्यूचर की बात है, बट मैं इतना तो कह सकता हूँ कि ये हर वक्त हम लोग को ये ऐसी चीज़ें देखने को यहाँ पे मिल जाती है। आज यहाँ पे 16,000 ब्रेक होते हुए देखने को मिला है, कभी 16,500 भी ब्रेक होगा, देन 17 भी ब्रेक होगा, 18 भी होगा, ये चीज़ें यहाँ पे चलने वाली है। सो यहाँ पे मॉर्गन स्टैनली ने जैसे बताया 61 तक जाएगा, या फिर आरजे ने बोला है 1 लाख तक जाएगा। सो डेफिनेटली वो पॉसिबल है, थोड़ा सा ऊपर नीचे यहाँ पे हो सकता है। आपका काम, जैसे मैं हमेशा कहता हूँ कि आपका काम अपने पोर्टफोलियो से सीमित रहना चाहिए। हम लोगों को पूरे बाजार की चिंता यहाँ पे नहीं करनी है, क्योंकि कंपनी बाजार को देख के अपना बिजनेस मॉडल चेंज नहीं करती है। उनको जिस तरीके से चलना है वो वैसे ही चलेंगे, ग्रो करना है, एक्सपांशन करना है वो अपने हिसाब से ही करेंगे। बाजार से उनका कोई मतलब फोकस यहाँ पे डाइवर्ट होता नहीं है। चलो बाजार अच्छा कर रहा है, चलो हम लोग एक्सपांशन कर लेते हैं, ऐसी चीज़ें नहीं, उनके खुद के प्लान्स होते हैं वो वैसे ही यहाँ पे ड्रॉ करते हैं। सो वैसे ही कंपनी अपने ऊपर फोकस रखते हैं, वैसे आपने भी अपने पोर्टफोलियो के ऊपर फोकस रखना है। अपने जो कंपनीज है, जिस शेयर में आप लोगों ने निवेश किया है उसमें ही फोकस रखना है। अगर अच्छे कंपनीज है सो ज़रूर आप लोग को कोई चिंता करने की यहाँ पे ज़रूरत नहीं है। आज 16,000 ब्रेक हुआ है, कल 17 भी होगा, 18 होगा, 19 होगा, 20 होगा, ये सारी चीज़ें चलती रहेंगी। सो इन्वेस्टमेंट का यही ताकत होता है जो मैं बार-बार आप लोगों को समझाने की कोशिश यहाँ पे कर चुका हूँ। बट एक जो फॉर्मूला है उसको हमेशा याद रखना, जो कि इस तेज़ी में बहुत सारे इन्वेस्टर थोड़े से भूल रहे हैं। कौन सा वाला फॉर्मूला कि अगर आप इन्वेस्ट करोगे सो 250 डेज मार्केट यहाँ पे चलता है, 365 डेज रहता है, उसमें से सैटरडे संडे कट करके, पब्लिक हॉलीडे कट करके 250 डेज बाजार चलता है, उसमें से 230 दिन आपके खिलाफ रहेगा वो स्टॉक। मतलब जैसे आप लोगों ने बाय किया वो बाइंग प्राइस के नीचे रहेगा या फिर ज़्यादा रिटर्न नहीं देगा, बट 20 दिन ऐसे रहेंगे जो कि आप लोगों को ये पूरे 230 दिन का जो भी नुकसान रहेगा वो मतलब पूरी तरीके से उसकी भरपाई होकर आप लोगों को अच्छे रिटर्न्स मिल जाएंगे। कुछ लोगों ने इसका एक्सपीरियंस भी यहाँ पे लिया होगा, बट ये अभी बुल रन के कारण ये थोड़ा सा बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर इन चीज़ों को यहाँ पे मिस कर रहे हैं। सो इसका कहने का मकसद एक ही है दोस्तों कि जब भी आप बाय करते हो तो स्टॉक बाइंग प्राइस के नीचे आप लोगों को देखने को यहाँ पे मिल जाता है। अगर वो बाइंग प्राइस के ऊपर ही रहेगा तो हर कोई इंडिया में यही करना बैठ जाता, एंड वही चीज़ झेलने की एक्चुअल में मज़ा रहती है मार्केट में, राइट। तो अच्छे कंपनी में निवेश करोगे तो ऑटोमेटिकली अगर आपके बाइंग प्राइस से भी वो स्टॉक नीचे जाते हैं तो आपको कोई भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। सो ये फॉर्मूला को भी कभी भूलना मत, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। सो दोस्तों अगर आप यहाँ पे एक इन्वेस्टर हो सो ज़रूर अगर आप चाहो तो अपने भी यहाँ पे क्या कितने रिटर्न्स आप लोगों को यहाँ पे मिल रहे हैं, मार्केट ने जब 16,000 को तोड़ दिया है तो आपको कितना रिटर्न्स यहाँ पे मिल रहा है, आप चाहो तो अपना भी यहाँ पे एक्सपीरियंस यहाँ पे ज़रूर शेयर कर सकते हो। एंड ज़रूर बताना कि इन्वेस्टर बनकर आप लोगों को कैसा यहाँ पे लग रहा है। सो, इतना ही कहना चाहूँगा कि यहाँ पे 16,000 ब्रेक हुआ है। अभी देख लेते हैं फ्यूचर में क्या आरजे ने बताया या फिर मॉर्गन स्टैनली ने बताया उस तरीके से Nifty एंड SENSEX यहाँ पे परफॉर्म करता है भी, यानी क्योंकि आरजे ने भी खुद यहाँ पे बताया था, बड़े इन्वेस्टर ने भी यहाँ, ये, यहाँ पे ये चीज़ें बताई थी कि कुछ अनसर्टेनिटीज़ यहाँ पे थोड़ा बहुत इंपैक्ट डाल सकती है। तो अनसर्टेनिटी मतलब कोविड की थर्ड वेव आ सकती है और भी कुछ अलग-अलग चीज़ें हो सकती है, उसके चलते थोड़ा बहुत प्लान आगे, आगे पीछे यहाँ पे हो सकता है, बट अल्टीमेटली जो रिजल्ट रहेगा वो आप लोगों को अच्छी होते हुए देखने को भी यहाँ पे मिल सकता है। सो, आई होप आशा करता हूँ आप लोगों को इस वीडियो से भी कुछ सीखने को यहाँ पे मिला होगा। एंड जिन्होंने निवेश करके यहाँ पे कंटिन्यू किया होगा, ऑब्वियसली मैं उनको पहले ही कॉन्ग्रेचुलेट कहना चाहूँगा, क्योंकि उनके पोर्टफोलियो के रिटर्न्स क्या रहेंगे मैं यहाँ पे महसूस कर सकता हूँ। मुझे पता है मेरे पोर्टफोलियो के रिटर्न्स क्या है। सो जिन्होंने प्रॉपरली निवेश किया है, अच्छी तरीके से होल्ड किया है, कोविड ट्वेंटी ट्वेंटी जैसे खराब स्थिति में भी उन्होंने होल्ड किया है, सो डेफिनेटली वो डिजर्व भी करते हैं इतना ज़्यादा रिटर्न्स कमाने के हिसाब से। सो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर भी कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।